देखिए, जो लोग प्रवक्ता की तैयारी कर रहे हैं, ltgradteacher और जैसे पीजीटी की तैयारी जो लोग कर रहे हैं, उनके लिए अब थोड़ा सा कुछ न्यूनतम अर्हता अंक लागू कर दिया गया है। हालांकि अभी निर्णय लिया गया है, इसको लागू नहीं किया गया, ठीक है, निर्णय ले लिया गया है, लेकिन ये भविष्य में आने वाली भर्तियों में लागू हो जाएगा, ठीक है। तो प्रवक्ता भर्ती के लिए पीजी में 50% अंक होना अनिवार्य। कैसे? तो यूपी के 828 राजकीय और लगभग चार हज़ार चौरासी अशासकीय सहायता प्राप्त इंटर कॉलेजों में प्रवक्ता भर्ती के लिए परास्नातक यानी कि पीजी में 50% अंक अनिवार्य किया जाएगा। शासन के निर्देश पर माध्यमिक विद्यालयों में होने वाली प्रवक्ता भर्ती में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षक परिषद की गाइडलाइन के अनुसार न्यूनतम अर्हता लागू की जाएगी और एनसीटीई मानक के अनुसार अर्हता लागू करने के संबंध में 29 अगस्त को यूपी बोर्ड मुख्यालय में विशेषज्ञों की बैठक आयोजित की गई थी। इसमें परास्नातक में न्यूनतम 50% अंक अनिवार्य किए जाने पर सहमति सहमति बनी। इसके अलावा प्रवक्ता भर्ती में बीएड भी अनिवार्य करने पर विशेषज्ञों ने सहमति जताई है। यानी कि जो लोग पीजीटी की तैयारी करते हैं या जैसे पीजीटी के माध्यम से जो वैकेंसी आती है पीजीटी की, उसमें अब बीएड भी अनिवार्य किया जा रहा है, ठीक है। अब सूत्रों के अनुसार अर्हता में संशोधन संबंधी प्रस्ताव यूपी बोर्ड की ओर से शासन को भेजा जा चुका है और वर्तमान में राजकीय और एडेड कॉलेजों में प्रवक्ता भर्ती के लिए परास्नातक में न्यूनतम अंकों की कोई बाध्यता नहीं है, जबकि एनसीटीई ने 16 दिसंबर 2014 को जारी अधिसूचना में प्रवक्ता भर्ती के लिए परास्नातक में न्यूनतम 50% अंकों की अनिवार्यता लागू कर दी थी, ठीक है। और केंद्रीय विद्यालयों की पीजीटी प्रवक्ता भर्ती में भी पीजी में न्यूनतम 50% अंकों की बाध्यता लागू है। तो देखिए, पीजीटी में अब बीएड भी लागू हो जाएगा और न्यूनतम 50% अंक होने चाहिए, ठीक है। और वर्तमान में सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में भी नहीं है नियम, और दोनों भर्तियों में केवल परास्नातक पास कर सकते हैं आवेदन। तो ये अभी तक तो ये था कि परास्नातक केवल आप कर लीजिए और आवेदन कर सकते हैं, लेकिन अब जो है कि ऐसा नहीं होगा। इनमें जो है कि लागू कर दिया गया है 50% न्यूनतम अर्हता अंक और बीएड, ठीक है। Thank you.